गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो मैं नहाकर तैयार हो चुकी हूँ। अभी मैंने ये बैंगल निकाली है, मैं सोच रही हूँ कुछ मैच करता हुआ पहनूँ, तो मैंने कंगन ही निकाल लिए हैं। तो मैं ये तीन कंगन मिला के पहनने वाली हूँ। पहले मैंने सोचा कि ये जो कंगन का तीन कंगन का सेट है ना, उनको मिला कर पहनूँ, तो बहुत ज़्यादा हो रहा था। फिर बाद में मैंने सिर्फ एक एक कंगन मोटा वाला बीच में और इधर उधर एक लाल लाल वाला कंगन है जो वो डाल दिया, तो अच्छा लग रहा था। तो मैं इस तरीके से पहन ली हूँ। और आज मैंने ये चुनरी प्रिंट का ये कुर्ता डाला हुआ है, इसके साथ में मैंने गोल्डन कलर का प्लाजो डाला हुआ है। ये चुनरी प्रिंट की है ना, इसलिए मुझे पूजा वगैरह में ये कुर्ती बहुत अच्छी लगती है, तो मैं पहन लेती हूँ। और चुनरी जो होता है ना, वो पूजा वगैरह में पहनने में शुभ भी होता है, तो आज मैंने ये पहन ली है। तो फिर यहाँ पे मैं झुमकी निकाल रही थी कान में पहनने के लिए, तो मैं सोची कि क्या पहनूँ, कौन वाली झुमकी पहनूँ, तो मैंने ये ऑक्सीडाइज वाली ज्वेलरी है जो मैंने वो पहन ली है। तो बस जल्दी जल्दी से तैयार हो जाती हूँ। सुबह इतनी जल्दी इसलिए तैयार हो रही हूँ क्योंकि मुझे फलहार बनाना है। मेरे हस्बैंड भी व्रत हैं और मैं भी व्रत हूँ, तो वो स्कूल जाने वाले हैं, तो मैं मुझे फलहार को बनाकर भगवान को भोग भोग की थाली निकाल के उनके टिफ़िन में लगा के देना है। तो इसीलिए मैं सब कुछ जल्दी जल्दी यहाँ पे कर रही हूँ, तैयार हो रही हूँ और जाके किचन में लगना है सीधे। तो बस लिपस्टिक लगा ली है और काजल भी हल्का सा लगा लिया है, बिंदी सिंदूर, तैयार हो गई हूँ मैं। और बस उसके बाद अभी मैं जाऊँगी किचन में। साथ ही साथ जब मैं पूजा करूँगी तो मैं चुनरी प्रिंट का ही दुपट्टा लेने वाली हूँ। तो चलिए मैं अभी आपको दिखा देती हूँ मैं कौन सा दुपट्टा डालने वाली हूँ। बहुत ही अच्छा लगता है, ये मैंने अलग से मंगाया था ताकि कोई भी पूजा हो, कोई भी कपड़े पहने हो, तो मैं इस तरीके से ये दुपट्टा सर पे ले लूँ। तो बस मैं तैयार हो गई हूँ, अभी आ गई हूँ किचन में। तो मैं फलहार में ज़्यादातर जब भी कोई व्रत रखती हूँ मैं, तो दिन के टाइम में मैं आलू का हलवा, चिप्स और मूंगफली दाने यही बस खाना पसंद करती हूँ और यही बनाती हूँ। और फल वगैरह हो जाते हैं, मिठाई वगैरह हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है देसी घी और उसके बाद ये घर के बने हुए आलू के चिप्स हैं बिना नमक वाले, उनको मैं फ्राई कर लूँगी। तो थोड़े थोड़े डाल के मुझे फ्राई कर लेना है। तो बस थोड़े ही फ्राई करूँगी, कुछ उनके टिफ़िन में पैक कर दूँगी, पूजा की थाली में निकाल लूँगी और कुछ अपने लिए बचा लूँगी बस। और उसके बाद आ, फिर उसके बाद बचा हुआ जो घी होगा इसी में मैं मूंगफली जो दाने होते हैं ना उनको भी भून लूँगी। मूंगफली दाने जब भुन जाएंगे फिर उसके बाद जो घी बचता है उसमें मैं जो आलू हैं उबाल लिए हैं, उबले हुए आलू को छीलना है और उनको छील के इसी में डालना है और इसको इतना पकाना है, बार बार भूनना है लो टू मीडियम फ्लेम पे कि आलू हल्का सा कढ़ाई में चिपकेगा, बहुत हल्का सा, जले नहीं, बस हल्का सा चिपके, वो थोड़ा सा लाल लाल सा होगा, आपको तुरंत उसे हटाना है, फिर उसको चलाना है, फिर हटाना है। मतलब इस तरीके से करने से ना आलू भुन जाएगा, जो आलू का जो भी भरता है वो भुन जाएगा। उसके बाद हम उसमें चीनी ऐड करेंगे। तो बस लगातार बीच बीच में चलाते रहना है, देखते रहना है और इस तरीके से आलूओं को भूनना है। और आप चाहो तो अगर आपके आलू थोड़े से सूखे सूखे से लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या मलाई इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर मावा भी थोड़ा सा डाल सकते हो, कंडेंस मिल्क डाल सकते हो, जैसा भी चाहो। मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है तो मैं आलू को बस भून लूँगी। भूनने के बाद जो चीनी है, जितना आलू, जितना मीठा खाना पसंद करते हो उसी हिसाब से आप चीनी लीजिएगा और उसमें ऐड कर दीजिएगा। जो ये खड़ी खड़ी चीनी है वही ऐड करिएगा। उससे क्या होता है, जब वो मेल्ट होती है, कैरमलाइज होती है, तब ये थोड़ा सा चिकना हो जाता है, कढ़ाई छोड़ने लगता है, हलवे में एब्जॉर्ब हो जाती है चीनी और आलू को बिल्कुल चिपका लेती है। तो बस हलवा बन के तैयार है। भगवान की थाली भी लगा दी है, प्रसाद, केला, मूंगफली दाना, हलवा लगा दिया है और इनके टिफ़िन को पैक कर दिया, क्योंकि जब हम पूजा करेंगे तब तक ये पूजा तो हमारी पहले ही हो जाएगी और ये फलहार अपना बाद में करेंगे। तो बस ये मैंने थाली लगा दी है और उसके बाद पूजा की थाली भी लगा दी है, जो भी श्रृंगार का सामान है वो सब रख दिया है। अब मैं चलती हूँ मंदिर की तरफ और आपको दिखाती हूँ मैं मंदिर कैसे सजा रही हूँ। पहले सोचा था पूरा अलग से दरबार सजाऊंगी माता रानी का, लेकिन फिर बच्चों की वजह से नहीं किया, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि वो ना सामान इधर उधर छूते हैं, उठाते हैं, भागते हैं, खासकर दक्ष बहुत परेशान करता है। इसलिए मैंने मंदिर में ही जो भी भगवान जी एक पट्टे पे जो विराजित हैं उनको मैंने एक साइड में करके एक और पट्टा विराजित कर दिया, माता रानी की स्थापना वहाँ पे कर दी है। तो चलिए आप लोग देखिए। तो जो माता रानी है उन सभी माता रानी को मैंने पहले सभी फ़ोटोज़ को मैंने बाहर निकाला, उनको एक हल्का सा गीला कपड़ा करके पहले साफ़ किया है, पूरे मंदिर को साफ़ किया है। उसके बाद मैंने एक पट्टा जो रखा था वो किनारे करके उसमें भगवान जी विराजित किए हैं और जितनी माता रानी है हमारी उनको एक तरफ पट्टे पे विराजित किया है। और हनुमान जी को भी विराजित करूँगी, गणेश जी को भी। तो सबसे पहले गणेश जी की पूजा होती है। हनुमान जी जब गुफा में गई थी माता रानी वैष्णो माता, तो हनुमान जी आगे से बैठे परिक्रमा कर रहे थे, इधर उधर घूम रहे थे, रक्षा कर रहे थे। तो वैसे ही मैंने हनुमान जी को आगे की तरफ रखा है, गणेश जी को आगे की तरफ रखा है और उसके बाद वहाँ पीछे की तरफ माता रानी को विराजित किया है। जैसा मुझसे हो हो सका, जैसा मेरे मन में भाव श्रद्धा है, उसी श्रद्धा के साथ मैंने सारी पूजा की है, श्रृंगार चढ़ाया है, माता रानी को नीले रंग के वस्त्र पहनाए हैं। हालांकि केवल नीला रंग नहीं है, इसमें गुलाबी भी है और फूलों वाली ये माला भी चढ़ा दी है, मुकुट भी लगा दिया है। कितनी सुंदर प्यारी लग रही है मेरी माता रानी, दर्शन करिएगा आप लोग भी। तो चलिए माता का दरबार मिलकर सजाते हैं और उनको विराजित करते हैं।
तो आप देख सकते हो माता रानी विराजित हो गई हैं, फूल चढ़ा दिए, श्रृंगार चढ़ा रही हूँ मैं, सुहाग की निशानियाँ सारी। तो बस मैं यही कहूँगी माता रानी से, मैया जब तक रहूँ मैं सुहागन रहूँ, मैया जब तक रहूँ मैं सुहागन रहूँ, बस इतना तो वरदान दे, मैं हूँ दासी तेरी दातिये, मैं हूँ दासी तेरी दातिये। बस मैं माता रानी से यही कामना करती हूँ, जितनी भी सुहागन औरतें हैं सभी सुहागन औरतों का सुहाग अमर रहे, बस इतनी ही कामना करूँगी मैं माता रानी से। सभी के दुख हर लो, जितनी मेरी यूट्यूब फैमिली है उन सभी के लिए मैं दुआ मांगती हूँ माता रानी से, सभी के घर में खुशियाँ आए, सभी के मनोकामना पूरी हो। तो बस यहाँ पर हमारी जो पूजा है वो कंप्लीट हो गई है, यानी हमारी पूजा जो संपन्न हो गई है, आरती वगैरह हो गई है। तो ये रहा हमारी माता का दरबार, आप लोग भी दर्शन करिएगा, बोलिए जय माता दी, कमेंट सेक्शन में भर दीजिएगा जय माता दी लिखकर।
देखो।
इतना सारा ले आए हैं?
हाँ, अंगूर, केले, साबूदाना के वो।
हाँ। बड़े आप खा लो, चलो।
चल काटते तो
<laughs> दोनों कैसे पकड़ के चले। किसने दिया है? दाई ने, दादी ने। किसने दिया है? दाई ने। यहाँ।
क्या हुआ? बाल बड़े हो गए तुम्हारे? दिखाओ कितने लंबे हो गए। आधे अभी कुछ दिन पहले कही थी मेरे बाल कटवा दो। कितने लंबे हो गए। कटवाओगी? जल्दी बताओ।
नहीं क्या मुझे आधी चटी वाली।
आज पता है मतलब आज नवरात्रि का पहला दिन है और सारी मुसीबत आज ही आ गई है। मतलब जो चीज़ से दूर भागो वही काम आज के दिन हुआ है। मेरा दो तीन दिन से जो सिंक वाला पाइप नीचे जो पाइपलाइन गई हुई है, सिंक के जो पाइप है वो नीचे वो तो ठीक है, जो लाइन गई है अंदर बिछी हुई वो गड़बड़ कर रही थी, पानी थोड़ा थोड़ा आ जाता था, ज़्यादा नहीं आता, थोड़ा थोड़ा आ जाता तो वाइपर मारना पड़ता था। लेकिन मुझे नहीं पता था कि आज इतनी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो जाएगी कि उसमें अगर दो दो कुल्ला भी पानी गया ना सिंक में तो सीधे फर्श पे आ जाता है। तो अब क्या करते, सुबह से परेशान थी, बर्तन कैसे धुलूँ, क्या करूँ, क्या क्या नहीं करूँ। और फिर दिमाग लगाया, जुगाड़बाजी की, बड़ा वाला टब निकाला, दोनों सिंक के जो पाइप है उनको पास में लाकर उन दोनों बीच में टब रख के उन दोनों टब पाइप को, सिंक के दोनों के पाइप को टब में रखा। उसके बाद जाके मैं बर्तन धुल पाई हूँ। मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ किया है तब। तो मतलब नवरात्रि का पहला दिन और आज के दिन मतलब ऐसा कोई काम फैलाना नहीं चाहते थे, प्लम्बर को बुलवाना नहीं चाहते थे, ना ही नाली में हाथ लगाना <laughs> चाहते थे। और हम दोनों लोग ही व्रत हैं तो और दोनों लोग ही मतलब दोनों में वो कुछ ज़्यादा ही बिज़ी हैं। स्कूल से अभी आए, आके बस रुके, चाय पी चाय पी के फिर प्लॉट पे गए हैं, वहाँ का भी बहुत सारा काम है वो देखना है। अब सीधे अंधेरा हो जाएगा, साढ़े सात बजे करीबन तब आएंगे। तो अब मैं बर्तन धुलकर अभी आके बाहर ही बैठी थी, तो आध्या आ गई ड्रेस चेंज करके बोल रही थी मेरी चोटी कर दो, तो मैंने चोटी कर दी। लेकिन मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ मैं सच में। अब कल आज तो कैसे हो गया और कल दिन दोपहर तक तो चलाना पड़ेगा कैसे करके। जब ये स्कूल से आएंगे फिर देखेंगे, फिर कुछ करेंगे इसका जुगाड़, क्योंकि ऐसे तो काम बनने वाला है नहीं, बहुत मुसीबत है। तो अभी मैं मिल रही हूँ सीधे शाम को। थोड़ी देर पहले मेरे हस्बैंड के मित्र भी आए हुए थे, तो उनके लिए मैंने चाय वगैरह बनाई, हस्बैंड के लिए भी थोड़ी चाय दी उनको पीने के लिए, और उनके लिए नमकीन मटरी बिस्किट ये सब लगा दिया था। और वो अपने छोटे से बच्चे के साथ में आए थे, थोड़ी देर रुके फिर वो चले गए थे। वो सब मैंने सूट नहीं किया। अभी मैं रात के फलाहार यानी डिनर की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं साबूदाना सुबह भिगो दी थी, तो ये साबूदाना है भीगे हुए, जो कि बहुत अच्छे से भीग गए हैं। आपको मैं मसल के उनको दिखा रही थी। इनको भिगोना बहुत आसान रहता है। आप सबसे पहले दो से तीन बार आपको साबूदाना को धुल लेना है, उसके बाद स्टार्च इसका निकल जाएगा। फिर उसके बाद आपको पानी उतना ही डालना है कि बस पानी ऊपर दिखे ना साबूदाना के। उसके बाद इसको सोक कर देना है और साबूदाना बन के तैयार हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने आलू उबाल लिए हैं, वो डाल दिए हैं। और उसके बाद इसमें मैंने जो खाने वाला जो सेंधा नमक होता है फलहारी नमक, सेंधा नमक बोल रही हूँ, सेंधी नमक बोलते हैं फलहारी नमक को। तो वही नमक डाल देंगे। थोड़ी सी काली मिर्च को कूट के डाला है, हरी मिर्ची डाली है, हरा धनिया काट के डाला है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। और मैं एकदम वैसा मिक्स नहीं करती हूँ कि जो बड़े के जो साबूदाने के दाने हैं बिल्कुल मैश हो जाए, बस आलू में मिक्स हो जाए, इस तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद हाथों पे थोड़ा सा देसी घी लगा लेना है और छोटी छोटी सी टिक्की, पतली मोटी जैसी चाहे, बड़ी छोटी गोल और चपटी जैसी भी चाहे वैसे आप बना के रख लीजिएगा। उसके बाद इसको सेकना होता है। अच्छा क्या है, सुबह आलू का हलवा बनाया था तो बच्चों ने भी थोड़ा खा लिया था, तो फिर आलू का हलवा तो था नहीं, तो मेरे हस्बैंड को शाम को भी नमकीन और मीठा दोनों चाहिए था। और फिर माता रानी के लिए भी मीठा भोग लगाना भी ज़रूरी था, तो मैंने सोचा कुछ और है नहीं तो मैं फिर से थोड़ा सा आलू का हलवा बना लेते हैं जिसमें माता रानी का भी भोग लग जाएगा और मेरे हस्बैंड के लिए भी हो जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा आलू का हलवा और बना लिया था। और यहाँ पे मैं टिक्की से बेल बना ली हूँ। अब मैं इनको फटाफट से सेकूँगी। इनको सेकना भी कैसे है कि आपको हाई फ्लेम पे गरम करना है तेल को, और चटनी भी मैंने बना ली, देख लीजिएगा आप बढ़िया सी। तो जो तेल है वो गरम होना चाहिए, उसके बाद हाई फ्लेम पे ही इनको सेकना है और बीच में थोड़ा सा धीमा कर देना, लेकिन ज़्यादा धीमा आप कर दोगे तो क्या ये टिक्की तेल पीने लगेंगी, और तेल पिएंगी तो फिर आपका तेल भी कम पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये है कि ये अच्छी नहीं लगेंगी, उसमें ऑयल भर जाएगा। तो अगर हाई फ्लेम में आप सेकेंगे, क्योंकि आलू ही है और साबूदाना तो ऑलरेडी फूले हुए हैं, अच्छे से सिक जाएंगे और खाने में भी टेस्टी लगेंगे और बिल्कुल तेल उसमें नहीं होगा। आप चाहो तो अप्पे पैन में छोटे छोटे बॉल बनाकर डाल के सेक सकते हो, या फिर आप तवे पे थोड़ा सा ऑयल या घी लगाकर पिट्ठी बनाकर पराठा जैसा बेल मतलब फैलाकर उसको सेक सकते हो। आप जैसे भी चाहो वैसे खा सकते हो। साबूदाने के बड़े ही हैं, आप व्रत में खा सकते हैं। और जो चटनी बनाई है वो भी मैंने सेंधा नमक वाली और हरी मिर्ची और धनिया की चटनी है, और आप इसे भी खा सकते हो। और इन बड़ों को ना दही के साथ में खाने से बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे बड़े एक बार के निकाल लिए हैं। अब मैं माता रानी की थाली लगा दूंगी। ये हलवा, दही और चटनी और ये बड़े तो मैंने अपने हस्बैंड को दे दिया, क्योंकि शाम की आरती तो मैं कर ही चुकी थी, तो जोत तो जली ही रही थी। और यहाँ पे इनको दे दिया था कि आप माता रानी को भोग लगा दो। सुबह मैंने लगा दिया था, शाम को आप लगा दो। तो ये हम दोनों पति पत्नी व्रत हैं और इस तरीके से हमारा जो नवरात्र है, पहला व्रत है, वो संपन्न हुआ हमारे लोगों का। और यहाँ पे मैं अपने लिए सेक रही हूँ और यहाँ पे मैं अपनी थाली लगा कर खा रही हूँ। तो बस चलिए आज के वीडियो को यहीं सब समाप्त करते हैं। आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Thank you for watching, bye bye.